गुड मॉर्निंग टू ऑल आज हम सब पढ़ेंगे समय अर्थात टाइम। अब हम सब तो ये जानते ही हैं कि हिंदी में समय कैसे बोलते हैं। ठीक वैसे ही संस्कृत में भी समय के लिए कुछ शब्द निर्धारित हैं। जैसे एक बजे के लिए एक वादने, दो बजे के लिए द्विवादने, तीन बजे के लिए त्रिवादने, चार बजे के लिए चतुर्वादने, पाँच बजे के लिए पंचवादने, छः बजे के लिए षट्वादने या षड्वादने, सात बजे के लिए सप्तवादने, आठ बजे के लिए अष्टवादने, नौ बजे के लिए नौवादने, दस बजे के लिए दशवादने, ग्यारह बजे के लिए एकादशवादने, बारह बजे के लिए द्वादशवादने। यहाँ एक से चार तक की संख्या यानी एक वादने तक चतुर्वादने पर्यंतम यह संख्या ही भिन्न है। संख्या जो हम लोग संस्कृत में पढ़ते हैं। पंचवादने से द्वादशवादने तक की संख्या जैसे हम लोग संख्या में पढ़ते हैं, समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। सिर्फ उसमें वादने या वादनम शब्द का प्रयोग किया जाता है। ऊपर हम सब आगे देखेंगे कि एक वादने, द्विवादने, त्रिवादने और चतुर्वादने। इसके बाद हम सब पढ़ेंगे सपाद एक वादने, एक पंद्रह अर्थात सपाद एक वादने। सपाद मतलब सवा, सवा को सवा को हम सब संस्कृत में सपाद बोलते हैं। सपाद एक वादने, दो पंद्रह सपाद द्विवादने, तीन पंद्रह सपाद त्रिवादने, चार पंद्रह सपाद चतुर्वादने, पाँच पंद्रह सपाद पंचवादने, छः पंद्रह सपाद षड्वादने, सात पंद्रह सपाद सप्तवादने, आठ पंद्रह सपाद अष्टवादने। इसी तरह बारह पंद्रह सपाद द्वादशवादने। सार्ध अर्थात साढ़े, हम लोग हिंदी में जैसे साढ़े दस, साढ़े बारह इस शब्द का प्रयोग करते हैं। साढ़े के शब्द के लिए संस्कृत में सार्ध शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे एक तीस सार्ध एक वादने, दो तीस सार्ध द्विवादने, साढ़े तीन तीन तीस अर्थात साढ़े तीन सार्ध त्रिवादने, साढ़े चार सार्ध चतुर्वादने, साढ़े पाँच सार्ध पंचवादने। ठीक ऐसे ही अंतिम बारह तीस अर्थात सार्ध द्वादश वादने। अब हम लोग पढ़ेंगे एक पैंतालीस। हिंदी में भी हम सब एक पैंतालीस के लिए पौने दो शब्द का प्रयोग करते हैं, यानी हिंदी में भी पौने दो संख्या बाद में आ रही है और इसके लिए प्रयोग किया गया शब्द पहले। संस्कृत में भी ठीक ऐसा ही होता है। जादोन द्विवादने, दो पैंतालीस पादोन त्रिवादने, तीन पैंतालीस पादोन चतुर्वादने। ठीक वैसे ही दस बजे, दस बजे यानी दशवादनम या दस वादने, दस वादनम या दस वादने। यहाँ वादनम और वादने दोनों शब्द का प्रयोग किया जाता है। अब सवा दस यानी सपाद दस वादनम या सपाद दस वादने। यहाँ सपाद शब्द का प्रयोग सवा के लिए किया जाता है। इसके बाद हम सब साढ़े दस यानी साढ़े के लिए पूर्व में भी बताया गया है कि साढ़े के लिए हम सब सार्ध दस का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ भी सार्ध दश वादनम शब्द का प्रयोग करेंगे, सार्ध दश वादनम। अब हम लोग पढ़ेंगे पौने ग्यारह। पौने शब्द के लिए पादोन शब्द का प्रयोग करेंगे, इसलिए पादोन एकादश वादनम। आशा करती हूँ सबको समझ आ गया होगा। धन्यवाद।